खोटो की जाने के लिए गाईज ये बॉर्ड में लिखा हुआ है मननत और ये जो गेट देख रहे हैं ये सारुक सर के घर के अंदर जाने का में गेट है इसी से सारुक सर घर के अंदर जाते हैं गाईज आप लोग देख सकते हैं ये नजारा तो गाईज आप लोग देख सकते हैं इस समय हम सारुक सर के घर के बिल्डिंग के बाहर खड़े हुए हैं आप तो ये मेरे पीछे बिल्डिंग देख रहे हैं इसी बिल्डिंग में सारुक सर रहते हैं और यहाँ पर मास्क लगाना अनिवार है, जो भी मास्क निकालता है उसे फाइन देने पड़ता है तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बसे काफी आ रही है जो सारुक सर का घर है वो बिलकुल रोड के गिना रही है और बगल में ही समदर का नजारा है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आप ही लोग बैटे हुए हैं यहाँ गुन्ने के लिए आते हैं तो आप सभी लोग देख सकते हैं सालुक सर के घर के सामने का ना जा रहा गर के सामने ही समुद्र है देख सकते हैं और लोग जाने के लिए कितने लोग खड़े हुए हैं मन्नत के साथ आप लोग देख सटे हैं साउक सर के घर के आसपात कही सारे पेंड भी लगाए गए हैं जिससे भाता वान सुट रहता हैいきます हम आपको दूस्री तरफ से भी दिखा दे रहे हैं तो गाईज जैसा कि आप सभी लोग अभी देख सकते हैं कितने सारे लोग यहाँ पर अभी बस से उत्रे हुए हैं सारुक सर का घर देखने के लिए आये हुए हैं मनत के साथ फोटो खिचवाने के लिए और गाईज अगर आप सामने देखेंगे तो देख सकते कितनी सारी पबलिक बैठी हुई है मननत के साथ फोटो खिचाने के लिए क्योंकि अभी यहाँ पर बहुत ज्यादा वील लगी हुई है और गाईज अगर सारुक सर के घर के सामने की बात करें तो सामने सीधा बैंड स्टेंड का नजारा देखने को मिलता है सारुक सर के घर के सामने आपको समुद्र का नजारा देखने को मिलेगा गाईज सारुक सर के घर के सामने कई दुकाने भी लगी हुई हैं जैसे फास्ट पोट की, पानी की बोतल, कोल्डिंग, इटीसी तो गाईज जैसे कि आज व्लॉग में हमने आप लोगों को दिखाया सारुक सर का घर तो आपको सारुक सर का घर कैसा लगा देखके कमेंट में जरूर बताईएगा और आप अगला वीडियो कौन से सेलेटिस का घर देखना चाहते हैं आप कमेंट में जरूर लिखेगा फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में तक तक के लिए जैन जैबारत